So hello everyone, आज हम अपनी java series ही continue कर रहे हैं Last video में हमने casting concept को समझा था अब इस video में हम constant concept को समझते हैं देखी क्या होता है, कुछ variables हम चाहते हैं कि जैसे अगर suppose देखो, pi की value क्या होती है, 3.14 होती है अब मैं चाहती हूँ कि कभी भी मेरे code में pi की value दूसरी value ना हो तो अगर जब भी मैं कोई variable की value declare कर दूँ कि यही final value है, यह constant रहनी चाहिए, इसको change ना करो constant का मतलब होता है, कोई भी ऐसी value जो वही value रहे और उसमें कोई change ना है, तो वो constant होती है ठेक है, अब देखे, pi, अब मैं चाहती हूँ कि pi की value 3.14 ही रहे है और इसमें कोई change ना है, तो मैं क्या करूँगी, simple है मैंने float pi लिया है, pi variable लिया, अब मैं क्या करूँगी, सबसे पहले में final keyword लगा दूँगी, final keyword जब भी हम लगा देते हैं, उसके बाद कभी भी अब pi की value update नहीं कर सकते हैं, कोई दूसरी value नहीं डाल सकते pi में, pi की value पूरे code में 3.14 ही रहेगी, so this is the use of final keyword and अब हम समझ के consistent concept क्या है, ठेक है, अब next videos में हम ऐसे ही छोटे-छोटे concepts लेंगे, ठेक है